हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट टेन वीडियो है इस चैप्टर का। पार्ट टेन वीडियो में प्रश्नावली 6 C पर है और क्वेश्चन नंबर है 8। कह रहा है कि एक त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी पर एक बिंदु डी इस प्रकार स्थित है कि एंगल ए डी सी बराबर में एंगल बी ए सी है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक त्रिभुज पहले बना लेता हूँ, ठीक है। जो जो आपके क्वेश्चन में कह रहा है उसी के अनुसार ए बी सी हमारे पास एक त्रिभुज है। कह रहा है बी सी भुजा जो है ना, इस पर एक बिंदु डी स्थित है, एक बिंदु डी स्थित है। यह डी इस प्रकार है कि एंगल ए डी सी यानी यह वाला कोण एंगल ए डी सी बराबर है एंगल बी ए सी, ठीक है। तो हमें इसको दर्शाना है, ये प्रूफ करना है हमें। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। दिया है त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी पर डी है ना, डी इस प्रकार स्थित है, बिंदु डी या डी इस प्रकार स्थित है कि एंगल ए डी सी बराबर में एंगल बी ए सी, ये दिया हुआ है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें? तो सिद्ध करके दिखाना है कि C A square equal to में C B into C D, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ये साबित करना है। चलिए हम लोग इसका प्रमाण देखते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। हम लोग क्या करते हैं, देखिए हमें करना क्या होगा कि ये जो दो कोण देख रहे हैं ना बराबर, यही वाले दोनों त्रिभुजों को हम लोग को समरूप करना होगा और समरूप हो जाएगा तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात बराबर करके हम लोग ये साबित कर देंगे। तो चलिए ना, हम ये जो कोण दिया ना इसी के अनुसार नाम ले लेते हैं। त्रिभुज ए डी सी तथा त्रिभुज बी ए सी में देख लीजिए, ए डी सी इस त्रिभुज में और ये बी ए सी इस बड़े वाले त्रिभुज में। तो पहला तो एक चीज यहाँ बराबर दिया ही है कि एंगल ए डी सी बराबर है एंगल बी ए सी के, यह दिया हुआ है। दूसरा कोण देखिए, ए डी सी त्रिभुज में भी एंगल सी है और ए बी सी में भी आपका एंगल सी है, है ना। बी ए सी वाले इस त्रिभुज में भी एंगल सी हो रहा है और ए डी सी में भी आपका सी हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि एंगल सी बराबर में एंगल सी उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ दोनों त्रिभुजों में है, ठीक है। तो यहां से हो जाएगा त्रिभुज ए डी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज बी ए सी के, कैसे? एंगल एंगल समरूपता से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका त्रिभुज समरूप हो गया, तो हम लोग लिख सकते हैं कि दो समरूप, दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो अब जो हमें प्रूफ करना है ना, जो साबित करना है, उसी के अनुसार हम लोग भुजा लेंगे। तो हम लोग यहाँ ए डी सी आपका ये जो त्रिभुज है ना, इसका भुजा सी ए लेते हैं, क्योंकि यहाँ सी ए स्क्वायर दिया। तो आप देखो यहाँ से नाम पकड़ना, आपने इसमें सी ए लिया तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, सी बी। देखो यहाँ पे सी ए नाम लिए हैं तो यहाँ पे सी बी। ये जो हम लोग समरूप दिखाते हैं ना, उसी से हमें पकड़ में आ जाएगा। फिगर में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन यहाँ से आप आसानी से समझ सकते हो। आपने यहाँ सी ए लिया है भुजा, तो इसमें लेंगे सी बी, ठीक है। अच्छा अब देखिए सी बी तो हमने ले लिया, इधर सी डी एक है, तो हम लोग देखो इस त्रिभुज की भुजा सी डी ले रहे हैं, ध्यान से तो सी डी सी डी लेते हैं, तो इसमें क्या लेंगे, सी ए ले लेंगे। यहाँ सी डी लिया तो इसमें क्या ले लेंगे, सी ए ले लेंगे। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो C A C A C A square हो जाएगा, इक्वल टू में सी बी इंटू में सी डी। यही ना हमें प्रमाणित करके दिखाना था, हमने दिखा दिया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं नाइन नंबर। कह रहा है कि लंबाई छह मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई चार मीटर है, जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई चौबीस सॉरी अट्ठाईस मीटर है, तो मीनार की ऊंचाई आती है। समझिए यहाँ पर छह मीटर लंबा एक स्तंभ है, ठीक है। अच्छा अब मान लो यहाँ पे आपका सूरज है, ठीक है, ये सूरज यहाँ पे है और यहाँ पे इस स्तंभ की छाया बनेगी, ठीक है, इस तरह से छाया बनेगी। तो ये छह मीटर लंबा स्तंभ है और इसकी छाया यहाँ पे देखना ऊर्ध्वाधर है, यानी कि स्थल पे लंबवत होगा, चार मीटर लंबा छाया बन रहा है, ठीक है। फिर कह रहा है उसी समय में क्या हो रहा है, एक मीनार की छाया 28 मीटर है। अच्छा मान लो ये आपका मीनार हो गया, ठीक है, यह आपका मीनार हो गया, जो भी मान लेते हैं, ठीक है, और ये उसकी छाया हो गई, तो छाया की लंबाई जो है 28 मीटर है। कह रहा है मीनार की ऊंचाई ज्ञात करते, तो ये मीनार हमारा ये है, तो हम लोग एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ मान लेते हैं कि माना मीनार की ऊंचाई एक्स मीटर है, ठीक है। अब देखिए जब ये सूरज, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, एक ही समय पर, एक ही समय पर दोनों छाया बनना है। तो जब ये सूरज आकाश में, आपको पता है कि आपके, आप धरती पे जब इससे किरणें आती हैं तो वह समांतर किरणें कही जाती हैं, ठीक है, समांतर किरणें कही जाती है, सूर्य से आने वाली किरणें। तो एक किरण इधर पड़ा, इस यहाँ पे पड़ा होगा ना जी, स्तंभ के इस सिरे पे और छाया के इस, इस बिंदु पे ऐसे पड़ा होगा, ये भी ऐसे पड़ा होगा। तो आपको पता है कि यह इसके समांतर हो जाएंगी किरणें। किरणें क्या होती है? आकाश से आने वाली, सूर्य से आने वाली किरणें क्या होती है? आपके समांतर होती है। तो ये दोनों किरणें जब एक दूसरे के समांतर होंगी तो यहाँ और यहाँ कोण समान अंतरित होंगे और एक नब्बे ही होगा। चलिए तो इसका नाम देते हैं ए बी सी त्रिभुज और इसको देते हैं पी क्यू आर। ठीक है, हम लोग लिखेंगे कि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि सूर्य से आने वाली किरणें समांतर होती हैं, समांतर होती हैं, इसलिए यहां पर हम लोग एंगल सी बराबर एंगल आर ले सकते हैं और एंगल बी बराबर एंगल क्यू हो जाएगा प्रत्येक नब्बे के कारण। ठीक है, तो ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएगा ना जी। त्रिभुज ए बी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के। कैसे? एंगल एंगल समरूपता से। और जब समरूप हो गया तो हमें पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो इसी कारण से हम लोग यहाँ लिख सकते हैं ए बी बटा पी क्यू बराबर में बी सी बटा क्यू आर। तो ए बी का वैल्यू सिक्स मीटर है, बी सी पी क्यू जो है आपका एक्स है, बी सी आपका चार मीटर है और क्यू आर जो है आपका अट्ठाईस मीटर है। तो चार सात अट्ठाईस, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आ जाएगा x बराबर में बयालीस मीटर। तो इसलिए हमारे मीनार की ऊंचाई बयालीस मीटर हो जाएगी। इसलिए मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई बराबर में बयालीस मीटर। समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं टेन नंबर। कह रहा है एडी और पीएम त्रिभुजों एबीसी और पी क्यू आर की माध्यिकाएं हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग पहले यहाँ पे फिगर भी बनाते चलते हैं, अच्छा रहेगा इस तरह से समझने के लिए। हम लोग एक त्रिभुज एबीसी लेते हैं और दूसरा त्रिभुज पी क्यू आर ले लेते हैं। ए बी सी और दूसरा है आपका पी क्यू आर। तो देखिए त्रिभुज ए बी सी की माध्यिका आपकी क्या है, ए डी है, और त्रिभुज पी क्यू आर की माध्यिका क्या है, पी एम है। ठीक है, ये ए डी हो गया और यहाँ पे पी एम हो गया। ठीक है, जबकि दोनों त्रिभुज समरूप दिए हैं, ए बी सी और पी क्यू आर समरूप दिए हैं, तो ये हमें सिद्ध करके दिखाना है। चलिए देखते हैं। दिया है ए डी और पी एम क्रमशः क्रमशः त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर की माध्यिकाएं हैं, माध्यिकाएं हैं, ठीक है। और क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे ये दोनों त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि ए बी बटा पी क्यू बराबर होगा ए डी बटा में पी एम के। चलिए हम लोग अब इसका प्रमाण देखते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। देखिए हमें करना क्या है, हमें यहाँ दिखाना है कि ए डी ए बी बटा पी क्यू ए डी बटा पी एम के बराबर होगा। तो हमें ये ए बी डी और पी क्यू एम इन दोनों को समरूप करना होगा। ए बी डी और पी क्यू एम इन दोनों छोटे त्रिभुजों को समरूप करना। तो समरूप करने के लिए हम लोग जितने भी प्रमेय पढ़े हैं उसी के आधार पर करेंगे। तो मैं यहाँ पे इसे side angle side side angle side समरूपता पे प्रमाणित करने वाला हूँ, ठीक है। तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे लेना होगा ये जो माध्यिका कह रहा है ना, इससे पहले लेते हैं। देखिए इससे क्या हमें प्राप्त होता है। यहाँ पर दिया हुआ है कि ए डी और पी एम क्रमशः त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर की माध्यिकाएं हैं, ठीक है। अच्छा, माध्यिकाओं का काम क्या होता है भाई? माध्यिकाएं क्या करती है, सामने वाले भुजा को दो बराबर भागों में बांटती है, ठीक है। यानी ये बी डी सी डी के बराबर और क्यू एम आर एम के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे आपका बी डी बराबर में सी डी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, बी डी जब सी डी के बराबर है तो ये दोनों हाफ ऑफ बी सी नहीं हो जाएंगे, बी सी के हाफ भी होंगे। तो हम लोग यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं, ये दो जाके इधर गुणा कर देगा तो टू बी डी बराबर में टू सी डी बराबर में बी सी, ठीक है। चलिए यहाँ पे भी उसी तरह से कि यह क्यू एम बराबर हो जाएगा आर एम के, ठीक है, और पूरे का हाफ हो जाएगा, क्यू आर का हाफ हो जाएगा। तो यहां से अगर मैं दो को यहां हटा के इधर गुना कर दूं, यानी कहने का मतलब मैंने सब में दो से गुना कर दिया, तो टू क्यू एम बराबर टू आर एम, ठीक है, और बराबर में क्यू आर। समझ में आया ना, ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए, अब इसके बाद चूंकि हमारे पास त्रिभुज ए बी सी समरूप दिया है त्रिभुज पी क्यू आर के, पी क्यू आर के यह दिया हुआ है, तो हमें पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, अनुपात बराबर होता है, ठीक है। अच्छा ये भी हम लोग जाते हैं, तथा संगत कोण भी बराबर होते हैं, इसी में लिख देते हैं, तथा संगत कोण भी बराबर होते हैं, संगत कोण भी बराबर होते हैं, संगत कोण भी बराबर होते हैं, इसी से हमारा काम चल जाएगा। तो देखो अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे हम लोग यहाँ पे संगत भुजाएं कौन कौन सी ले सकते हैं, देखो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं कि नहीं, ए बी बटा पी क्यू बराबर में बी सी बटा क्यू आर। देख लीजिए ए बी बटा पी क्यू और बी सी बटा क्यू आर बराबर हो जाएगा, क्योंकि दो समरूप त्रिभुज है तो इनके संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। यही हम दो लेते हैं और कोई नहीं ले लेते हैं। और देखो मैं तथा मैं एक कोण भी ले लेता हूं, एंगल बी बराबर क्यू। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, मैं एक ही कोण क्यों ले रहा हूं, क्योंकि मुझे ए बी डी और पी क्यू एम से मतलब है, इसी दोनों को समरूप करना है, इसीलिए मैं इसमें भी तीसरी भुजा छोड़ चुका हूं, ए सी बटा पी आर नहीं लिया हूं। चलिए देखिए ए बी बटा पी क्यू बराबर में बी सी के जगह पर, बी सी के जगह पर हम टू बी डी ले सकते हैं और क्यू आर के जगह पर हम टू क्यू एम ले सकते हैं, तथा एंगल बी बराबर एंगल क्यू। अच्छा देखो टू से टू कट जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे ए बी बटा पी क्यू बराबर है बी डी बटा क्यू एम के और तथा एंगल बी बराबर है एंगल क्यू के। ध्यान से देखिए यहाँ पर ए बी बटा पी क्यू बराबर है बी डी बटा क्यू एम के। देख लीजिए ये दो भुजाओं देख रहे हैं ना, इनके अनुपात बराबर है और इनके द्वारा अंतरित कोण भी बराबर हो गया, तो ये दोनों त्रिभुज समरूप नहीं हो जाएगा, तो त्रिभुज ए बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू एम के। कैसे? Side angle side, side angle side समरूपता से, तो ये आपके समरूप हो गया। अच्छा जब समरूप हो गया तो आपको पता है कि दो समरूप, दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, अनुपात बराबर होता है। तो उसके अनुसार जो हमें प्रूव करना था हम लोग लिख सकते हैं ए बी बटा पी क्यू बराबर में ए डी बटा में पी एम, ये आपका प्रमाणित हो गया। समझ गया ना, यही ना मैं प्रूव करके दिखाना था यहाँ पे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, कह रहा है समलंब ए बी सी डी, समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी जिसमें ए बी समांतर है डी सी, के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। देखिए यह क्वेश्चन जो है ना, हम लोग इस क्वेश्चन को थेल्स प्रमेय के आधार पर भी 6.2 एक्सरसाइज में 6b में हम लोग बना चुके हैं और यहाँ हम लोग दोबारा से यह देखने वाले हैं। मैंने बताया भी था वहां पे कि इसे हम लोग समरूपता पे भी प्रमाणित कर सकते हैं, ठीक है। तो वही हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। यह क्वेश्चन दोबारा से आपके बुक में दिया हुआ है, हम लोग इसे बना चुके हैं पहले भी, लेकिन वहां पे थेल्स प्रमेय से बनाए थे और यहाँ पर हम लोग बनाने वाले हैं समरूपता के आधार पर। तो जिस एक्सरसाइज में जो दिया हो फॉर्मूला उसी के आधार पर बनाएंगे। तो हम लोग जो प्रमेय पढ़े हैं उसी के आधार पर हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं। तो हम लोग एक समलंब चतुर्भुज ले लेते हैं ए बी सी डी, ठीक है। यहाँ देख लीजिए ए बी डी सी के समांतर है और इसके विकर्ण ए सी और बी डी एक दूसरे को कहाँ पर काटते हैं, ओ पर काटते हैं, ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक है। इतना दिया हुआ तो पहले इतना लिख लेते हैं, यह हमें सिद्ध करना है। दिया है, देख लो, इसलिए यहाँ पे कह रहा है कि दो त्रिभुजों की समरूपता कसौटी के प्रयोग करते हुए इसे सिद्ध करें, क्योंकि हम लोग वहां पे थेल्स प्रमेय पे साबित कर चुके हैं। तो यहाँ पे दिया है कि ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज है, जिसमें दिया हुआ है कि ए बी समांतर है डी सी। अच्छा, विकर्ण ए सी और बी डी एक दूसरे को ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें कि ओ ए बटा ओ सी बराबर होगा ओ बी बटा ओ डी के। चलिए अब इसका प्रमाण देखिए। हम लोग यहाँ पे समरूपता के आधार पर प्रमाणित करने वाले हैं। तो हम लोग त्रिभुज ए ओ बी, ए ओ बी और तथा त्रिभुज सी ओ डी ले लेते हैं। इस ए ओ बी और इस सी ओ डी में देखिए क्या हो जाएगा। पहला तो हमें दिख रहा है कि एंगल ओ ए बी बराबर हो जाएगा एंगल ओ सी डी के, क्योंकि देखो ये ए बी सी डी के समांतर है, तो यह एंगल इस एंगल के बराबर नहीं हो जाएगा एकांतर अंतःकोण से, एकांतर अंतःकोण से। और एकांतर अंतःकोण से भी हम लोग इसको इसके बराबर लिख सकते हैं, या शीर्षाभिमुख कोण से ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। एकांतर अंतःकोण वाला ले लेते हैं, एंगल ओ बी ए बराबर में एंगल ओ डी सी, ये भी आपका एकांतर अंतःकोण से। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से कि त्रिभुज ए ओ बी समरूप हो जाएगा त्रिभुज सी ओ डी के एंगल एंगल समरूपता से, ठीक है। आज जब ये समरूप हो गया तो हमें पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो इसके कारण से हम लोग यहाँ पे अगर मान लो इस त्रिभुज का भुजा OA लेते हैं तो जब OA लेंगे तो इस त्रिभुज का भुजा OC हो जाएगा, इस त्रिभुज का भुजा OB लेते हैं तो इस त्रिभुज का भुजा OD हो जाएगा। तो हमारा प्रूफ हो गया एक ही लाइन में। हम लोग लिख सकते हैं कि OA बटा OC बराबर में OB बटा OD, ये आपका प्रमाणित हो गया। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए बारह नंबर, दी गई आकृति में इस फिगर में क्यू आर बटा क्यू एस, देखिए क्यू आर बटा क्यू एस बराबर में क्यू टी बटा में पी आर दिया हुआ है, और फिर क्या रहता था एंगल वन एंगल टू के बराबर है। तो हमें इन दोनों त्रिभुजों को समरूप दिखाना है। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। दिया है कि क्यू आर बटा क्यू एस बराबर है क्यू टी बटा पी आर के, तथा एंगल एक जो है एंगल दो के बराबर है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें, तो सिद्ध करके दिखाना है कि त्रिभुज पी क्यू एस समरूप होगा त्रिभुज टी क्यू आर के। देखिए पी क्यू एस और ये टी क्यू आर समरूप दिखाना है। देखो हमारे पास यहाँ पर दिया हुआ है, ध्यान से देखिए जो अनुपात दिया है इसको देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है कि क्यू आर बटा क्यू एस और क्यू टी बटा में यह पी आर दे दिया है। अगर यही पी आर के जगह पर यहाँ पर आपका क्यू पी दिया होता तो यह इसके समांतर हो जाता थेल्स प्रमेय के विलोम से, है ना। ये एक ही अनुपात में रहते तो ये इसके समांतर हो जाता, ठीक है। अच्छा एक और चीज हम देख रहे हैं कि एंगल वन एंगल टू के बराबर दिया है, एंगल वन एंगल टू के बराबर दिया है। तो जब ये कोण बराबर है तो त्रिभुज पी क्यू आर में अगर देखें तो जब ये दो कोण बराबर होते हैं इनके सम्मुख भुजाएं बराबर हो जाएगी ना, यानी कि यहां से आपका क्यू पी जो होगा या क्यू पी जो होगा इस पी आर के बराबर हो जाएगा। देख लो क्यू पी इस पी आर के बराबर हो जाएगा ना, क्यों? क्योंकि हमें पता है त्रिभुज के अंदर समान भुजाओं के समा सॉरी समान कोणों के समान कोणों की सम्मुख भुजाएं, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। त्रिभुज के अंदर समान कोणों की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, इसी कारण से हो गया। ठीक है, अब देखिए इसके बाद, अब चूंकि हमारे पास दिया है कि क्यू आर बटा क्यू एस बराबर में क्यू टी बटा में पी आर, यह दिया है, तो हम लोग इसमें थोड़ा सा फेर बदल कर देंगे, इस पी आर को हटा देंगे, यहाँ पे क्यू पी ला देंगे क्योंकि वो उसके बराबर हो गया। क्यू आर देख रहे हैं ना, क्यू आर बटा क्यू एस बराबर में क्यू टी बटा में क्यू पी। ध्यान से देखिए, क्यू आर बटा में क्यू एस और क्यू टी बटा में क्यू पी, यह हमारे पास हो गया। तो जब ये देख रहा है कि ये देखिए, यहाँ अगर मैं त्रिभुज इसमें देखूं, टी क्यू आर में देखूं, इस त्रिभुज में, तो इस त्रिभुज में देख रहा हूं कि यहाँ पे एक बिंदु एस है और यहाँ पे एक बिंदु पी है, दोनों भुजाओं पे, क्यू आर पे और क्यू टी पे, और इन दोनों को मिलाने वाली रेखा क्या कर रही है, इसको एक ही अनुपात में विभाजित कर रही है। इसका मतलब यह इसके समांतर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं थेल्स प्रमेय के, थेल्स प्रमेय के विलोम से, थेल्स प्रमेय के विलोम वाला एक प्रमेय था ना, उससे क्या हो जाएगा, उस विलोम से यहाँ पर आपका पीएस जो होगा ना समांतर हो जाएगा आपके टी आर के, या पीएस समांतर हो जाएगा किसके, टी आर के। ठीक है, जब ये आपका इसके समांतर हो गया तो हम लोग इस दोनों त्रिभुजों को आसानी से समरूप नहीं कर सकते हैं। तो चलिए अब इन दोनों त्रिभुजों को लेकर हम लोग समरूप कर दें। किसको किसको लेना है, यहाँ पर देखिए P Q S, P Q S और टी क्यू आर को। ठीक है, त्रिभुज पी क्यू एस तथा त्रिभुज टी क्यू आर में देखिए पहला तो देख लो दोनों में एंगल क्यू है, उभयनिष्ठ है, यही एक लिख देते हैं उभयनिष्ठ। ठीक है, और दूसरा देख लो यह वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा ना जी, एंगल क्यू पी एस बराबर में एंगल क्यू टी आर। कैसे होगा, तो ये इसके समांतर है तो ये आपके संगत कोण के युग में दिख रहे हैं, संगत कोण के युग में दिख रहा है ना ये दोनों, यह कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से त्रिभुज पी क्यू एस समरूप हो जाएगा त्रिभुज टी क्यू आर के, एंगल एंगल समरूपता से। आप तीसरा भी कोण ले सकते थे, यह कोण इस पूरे कोण के बराबर भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें तीनों की जरूरत ही नहीं है, दो ही से काम हो जाएगा। ठीक है, एंगल एंगल समरूपता से हमें पता है कि जब दो त्रिभुज के दो कोण बराबर हो जाएंगे तो तीसरा कोण तो ऑलरेडी बराबर हो ही जाएगा। तो ये आपका प्रमाणित हो गया ना, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टीन नंबर। दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष लंब ए डी और ये आपका सी पी पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो इन सबको साबित करना है। पहले लिख लेते हैं क्या दिया हुआ है। दिया है कि त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष लंब, शीर्ष लंब ए डी और सी ई एक दूसरे को एक दूसरे को P पर प्रतिच्छेद, बिंदु P पर प्रतिच्छेद करते हैं। ठीक है, हमें इन चारों को सिद्ध करना है। पहला कह रहा है कि त्रिभुज ए ई पी, यहाँ लिख देते हैं, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, ध्यान रखना ये लिखना जरूर, समरूप है त्रिभुज सी डी पी के। दूसरे में क्या कह रहा है कि त्रिभुज ए बी डी समरूप है त्रिभुज किसके, सी बी ई के। तीसरे में क्या कह रहा है, त्रिभुज ए ई पी, एक एक करके देखा जाएगा, समरूप त्रिभुज ए डी बी के। चौथे में कह रहा है कि त्रिभुज पी डी सी समरूप है त्रिभुज बी ई सी के। तो हम लोग यहाँ एंगल एंगल समरूपता से ही करने वाले हैं। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग चारों को यहाँ पर देखेंगे। चलिए तो इसका प्रमाण देखते हैं, छोटा सा क्वेश्चन है बिल्कुल। पहला नंबर देखिए, हमें त्रिभुज ए ई पी देखते हैं, पहला नंबर त्रिभुज ए ई पी तथा त्रिभुज सी डी पी में देखना है। ध्यान से देखिएगा फिगर में, त्रिभुज ए ई पी और सी डी पी, इन दोनों को, को समरूप करना है। तो एक तो ये 90 90 हो जाएंगे यहाँ पर, होगा ना, और यह कोण इस कोण के बराबर होगा शीर्षाभिमुख कोण से। यहाँ पे लिख सकते हैं कि एंगल ए ई पी बराबर एंगल सी डी पी प्रत्येक 90 हो जाएगा। ठीक है, और दूसरा क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो एंगल एंगल ए पी ई बराबर में angle C P D, A P E और सी पी डी, ये दोनों बराबर हो जाएगा शीर्षाभिमुख कोण से, शीर्षाभिमुख कोण। तो जब ये शीर्षाभिमुख कोण से बराबर हो जाएगा, दो कोण यहाँ पे हमने बराबर दिखा दिए, तो इसलिए समरूप नहीं हो जाएगा, त्रिभुज ए ई पी समरूप हो जाएगा त्रिभुज सी डी पी के, एंगल एंगल समरूपता से। चलिए अब देखते हैं अगला सेकंड नंबर। तो सेकंड नंबर में हमें समरूप दिखाना है किसको, त्रिभुज ए बी डी तथा दूसरा त्रिभुज कौन है आपका सी, त्रिभुज सी बी ई में। ध्यान से देखो, A B D, A B D और आपका सी बी ई में, ए बी डी और सी बी ई में। तो ध्यान से देखिए, या तो उभयनिष्ठ है दोनों में है, इसमें भी है और इसमें भी, और एक एक नब्बे हो जाएगा ये लंब होने के कारण। इस त्रिभुज में भी ये नब्बे हो जा रहा है और इस त्रिभुज में भी ये नब्बे हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि angle A D B, A D B बराबर में एंगल, दूसरा एंगल क्या हो जाएगा, angle C E B, C E B, दोनों प्रत्येक नब्बे हो जाएगा लंब होने के कारण, प्रत्येक नाइन्टी हो जाएगा। दूसरा एंगल बी दोनों में है, एंगल बी बराबर में एंगल बी उभयनिष्ठ है, तो ये दोनों त्रिभुज समरूप नहीं हो गया। तो यहां से त्रिभुज ए बी डी समरूप हो गया त्रिभुज सी ई सी बी ई के, सी बी ई के, कैसे, एंगल एंगल समरूपता से, ठीक है, ये आपका समरूप हो गया। अब चलते हैं तीसरे की तरफ। तो थर्ड में हमें दिखाना है कि त्रिभुज ए ई पी तथा त्रिभुज कौन सा, ए डी बी, ये दोनों समरूप है। तो इन दोनों त्रिभुजों में देखिए आपका ए ई पी यह रहा और ए डी बी यह रहा, तो एक नाइन्टी है और यह कोण दोनों में उभयनिष्ठ हो रहा है। देख लीजिए ए ई पी इसमें भी यह कोण है और ए डी बी इसमें भी यह कोण है, देख रहे हैं ना। तो चलिए देखते हैं। तो पहला हो जाएगा एंगल ए ई पी बराबर में एंगल ए डी बी, दोनों नब्बे नब्बे हो रहा है, प्रत्येक नब्बे। और दूसरा कोण जो है इस त्रिभुज में हम लिखेंगे कि एंगल पी ए ई, देख लो पी ए ई ये वाला, और इसमें लिखेंगे, इस वाले त्रिभुज में लिख देंगे angle B A D, B A D, B A D. तो ये दोनों एक ही कोण की बात हो रही है ना जी। यहाँ पे लिख सकते हैं उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ है, तो ये दोनों त्रिभुज समरूप नहीं हो जाएगा यहाँ से, तो हो जाएगा आपका त्रिभुज ए ई पी समरूप है त्रिभुज ए डी बी के, एंगल एंगल समरूपता से। अब एक और बच गया, उसको भी चलिए देख लिया जाए जल्दी से। चार नंबर क्या दिखाना था हमें, त्रिभुज पी डी सी तथा त्रिभुज किसमें, बी ई सी में देखना था, समरूप दिखाना है इनको। देख लीजिए यहाँ पे पी डी सी और आपका बी ई सी, तो ये देखो ना यह कोण दोनों में है और यहाँ ये 90 है और यहाँ ये 90 है, तो हो जाएगा सेम उसी तरह से। तो हम लोग लिख सकते हैं कि एंगल पी डी सी बराबर एंगल बी ई सी, ये दोनों 90 90 हो जा रहे हैं, प्रत्येक 90, ठीक है, प्रत्येक 90। अच्छा दूसरा क्या हो जाएगा, तो एंगल आपका हो जाएगा सी पी नहीं सी क्या कहते हैं उसको, इस कोण को क्या कहेंगे, एंगल पी सी डी, ध्यान से देखो पी सी डी बराबर में angle B C E, B C E, एक ही बात होगी, उभयनिष्ठ है ना जी, उभयनिष्ठ है, ठीक है। तो यहां से हम लोग दिखा सकते हैं कि त्रिभुज पी डी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज आपके किसके, बी ई सी के, कैसे, एंगल एंगल समरूपता से। तो हमने यहाँ पे समरूप करके दिखा दिया, ये आपके चारों के चारे हमने प्रमाणित कर दिए। तो अब इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।